अस्सलाम वालेकुम abeera foods secrets में आप सबका वेलकम है। उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे और अपने घरों में खुश होंगे। तो जी जैसा कि आपको पता है बारिशों का मौसम शुरू हो गया है, तो मैं आपके लिए एक रेसिपी लेके आई हूँ। जो देखें मैंने छोटा सा क्लिप बनाया है। हमारा मौसम बहुत ही अच्छा हुआ था, बारिश तकरीबन होने ही वाली थी, बल्कि स्टार्ट हो गई थी। तो मैंने सोचा क्यों ना रेसिपी बनाऊँ दादी नानी स्पेशल, जो कि यकीनन आपने कभी नहीं खाई होगी। तो इसके लिए हमने सबसे पहले दो गुड़ के पीस लिए, उनको कपड़े में डाल के हमने अच्छी तरह पीस लिया और पीसने के बाद हम इसमें half litter के करीब पानी ऐड कर देंगे ताकि जो हमारा गुड़ है वो अच्छी तरह डिज़ोल्व हो जाए पानी में। ये देखें तकरीबन एक या दो घंटे जितनी देर में पानी में अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। आप इसको गर्म कर लेंगे तो जल्दी मिक्स हो जाएगा, फिर पानी को ठंडा करके हम यूज़ करेंगे। तो मैंने ऐसे ही कर दिया था शामिल और इसको छान लिया अच्छी तरह ताकि जो गुड़ के अंदर कचरा वगैरह होता है वो निकल जाए। ये देखें कचरा निकला था, आप भी लाजमी छानिएगा। और अब हम इसमें आटा डालेंगे, नॉर्मल जो हमारे घरों में आटा यूज़ होता है, गंदम का आटा हमने वो लिया और इसमें नमक लिया है एक टेबल बराबर, एक टेबल चम्मच के बराबर हमने नमक लिया। और इसको पानी हम थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, यकदम नहीं ऐड करेंगे। और इसको अच्छी तरह साथ मैश करते जाएंगे ताकि इसमें गुठलियाँ ना बने। ये देखिए अच्छी तरह मैश कर रही हूँ मैं और पानी थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जा रहे हैं। तकरीबन सारा ही पानी इसमें ऐड हो जाएगा। और इसमें एक चम्मच के बराबर हमने अपना baking powder डाला है। तो जी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें जो मेरे चैनल पर नए हैं, और बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि ऐसी स्पेशल रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेके आऊँ। ये देखिए अब हमने तवे को अच्छी तरह गर्म कर लिया, उस पर थोड़ा सा dasi ghee में हम बना रहे हैं, dasi ghee डाला और हमने कोई सख्त सा गत्ता, गत्ते का टुकड़ा ले लिया, उससे हम इसको फैला लेंगे अच्छी तरह। जितना मोटा आपने रखना हो, जितना बारीक करना हो, उसी लिहाज से इसको करें। और इसको छेड़ेंगे नहीं अभी, अगर अभी पलट देंगे तो ये टूट जाएगा। तो आंच ज़्यादा ना तेज़ हो ना ही बहुत कम हो। और साइडों पे हम इस तरह इसमें डाल रहे हैं, घी डाल रहे हैं कि इसकी साइडें जो हैं वो अच्छी सी पक जाएं और जब हम इसकी साइड चेंज करें तो ये टूटे नहीं। ये देखें एक दो मिनट हम इंतज़ार करेंगे और इसकी साइडों से अब हम इसको ऐसे कर लेंगे कि ये तवा छोड़ दे और हम इसकी साइड चेंज करें तो आसानी से हो जाए। ये देखें आराम आराम से कीजिएगा, बहुत मज़े के और बहुत ही लजीज बनते हैं और बच्चे तो बहुत ही शौक़ से खाते हैं। और अब हमने चम्मच इसके नीचे से डाला और ये देखें इसको दूसरी साइड हमने पलट दिया है। बस पहली दफ़ा चम्मच हमें चाहिए क्योंकि ये नरम होता है और टूटने का डर होता है, तो हमने चम्मच की मदद से इसकी साइड चेंज कर ली है। और अब हम इसमें घी ऐड कर रहे हैं ताकि इसके किनारे अच्छे से क्रिस्पी हो जाएं और ये तवे के साथ नहीं चिपके।
बहुत ही नरम, मज़े के जूसी बनते हैं। और जब आप इसका बैटर बनाएं तो आप उसमें चेक कर लें, अगर आपको कम लगे चीनी ना, उसमें मीठा कम लगे तो आप उसमें थोड़ी सी चीनी ऐड कर लें, क्योंकि ये ज़्यादा हमारी ज़ुबान में तो इसको पूड़े कहते हैं। आप बताएं, आपने कभी ये ट्राई किए हैं? अगर किए हैं तो इसको क्या कहते हैं? हमारे तो दादी नानियाँ इसको पूड़े कहती होती थी, मीठे पूड़े बारिश हो तो लाजमी बनाते थे। बस आज मुझे याद आ गई तो मैंने कहा चलें आपको आपके साथ रेसिपी शेयर करें। यकीनन आपने ऐसी रेसिपी नहीं देखी होगी। ये देखें, अब हम इसमें घी थोड़ा सा ऐड किया है और इसको हम अच्छी तरह क्रिस्पी होने तक पका लेंगे। लाजमी बताइएगा आपने कभी ये रेसिपी ट्राई की है। ये देखें अब हमारा कितना अच्छा बन गया है, बिल्कुल गोल्डन ब्राउन हो गया है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे अपनी अखबार पर या आप टिश्यू पेपर पर जिस पे चाहे निकालें, क्योंकि जो ऑयल एक्स्ट्रा है वो इसके अंदर जज्ब हो जाए और हमारे जो पूड़े हैं वो बन के तैयार हैं। ये देखें फाइनल लुक। उम्मीद है आपको ये रेसिपी, ट्रेडिशनल रेसिपी पसंद आई होगी। तो आपसे अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब।